दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग लेसन नंबर 16 की न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, ठीक है? पिछले वीडियो में हम लोग उसकी थ्योरी को पूरी तरह से समाप्त कर चुका था, ठीक है? उसके जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, हमने कहा था कि आप लोग पढ़ लीजिएगा उसे, ठीक है? तो चलिएगा शुरू करते हैं हम इसके न्यूमेरिकल, जिसमें पहला न्यूमेरिकल है आपका, कह रहा है श्वेत प्रकाश में रंग होते हैं, ठीक है? यानी जो पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है कि श्वेत प्रकाश में कितने रंग होते हैं, तो सब लोग बता दीजिए भाई कितना जो श्वेत प्रकाश होता है प्रिज्म से गुजरता है तो उसका प्रकाश का वर्ण विक्षेपण होता है, वो कितने रंगों में विभक्त होता है? सात रंगों में। कितने रंगों में? सात रंगों में। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तीन चार पांच सात, तो कितने? सात, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि जो, जो वस्तुएं सभी रंगों को परिवर्तित कर देती हैं उनका रंग होता है। देखिएगा जैसे हम लोगों ने पढ़ा था वस्तु के रंग पे, ठीक है, तो कहा था कि जिस रंग का परिवर्तन करती है उस रंग की हमें वस्तु दिखाई देती है। यदि सातों रंग परिवर्तित हो जाए, यानी सारे रंग जितने श्वेत प्रकाश में जितने रंग होते हैं, कितने होते हैं? सात होते हैं। यदि सातों का परिवर्तन कर दे, ठीक है, तो यदि कोई भी वस्तु है, ठीक है, कोई भी वस्तु है, यदि उस पर श्वेत प्रकाश पड़ रहा है, ठीक है, श्वेत प्रकाश पड़ रहा है और वह क्या कर रही है, उसमें से जितने भी क्या होते हैं रंग होते हैं उस श्वेत प्रकाश में, ठीक है, उसका क्या करे, सबका क्या करे, परिवर्तन कर दे, सभी रंगों का परिवर्तन कर दे, तो समझिए वो वस्तु किस कलर की है, सफेद कलर की। किस कलर की है? सफेद रंग की दिखाई देगी। यदि वह सारे वस्तुओं को क्या कर ले, अवशोषित कर ले, यानी श्वेत प्रकाश डाले इस पे, ठीक है, अब ये क्या करे, एक भी किसी भी कलर का परावर्तन ना करे, ना अपवर्तन ही करे, ठीक है, ये क्या कर ले, उसे अवशोषित कर ले, ठीक है, ना किसी एक, एक कलर का परिवर्तन की ना अपवर्तन की, तो ये वस्तु किस कलर की हो जाएगी, काला का। जैसे हम लोग ब्लैक होल कहते हैं ना, ब्लैक होल, तो ब्लैक होल क्या होता है, वो वहां पे जो प्रकाश जाएगा उसको सारे प्रकाशों को क्या कर सकता है, क्या कर लेता है, अवशोषित कर लेता है, ठीक है, इसलिए वो हमें काला दिखाई देता है। बात समझ में आई? या कोई चीज काली दिखाई दे रही है तो समझिए क्या है, वो सारे रंगों को क्या कर ले रहा है, अवशोषित कर ले रहा है, ठीक है ना। चलिएगा, तो कह रहा है कि सभी रंगों को परिवर्तित कर दे तो वो किस कलर का हो जाएगा, सफेद रंग का वो वस्तु दिखाई देगी हमें, किस रंग का, सफेद रंग का। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, श्वेत। श्वेत यानी क्या होता है, सफेद, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, दूसरे का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला बात करते हैं तीसरे नंबर की, कह रहा है कि जो वस्तुएं सभी रंगों को अवशोषित कर लेती है, अभी बात की हमने कि सारे रंग को अवशोषित कर ली तो किस रंग की दिखाई देगी, काले रंग की, तो वो किस रंग की दिखाई देगी, यानी उसका रंग होता है किस कलर का हो जाएगा, काला, यानी जो तीसरे का है ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, काला, ठीक है, क्या हो जाएगा, काले कलर की वस्तु हमें दिखाई देगी। बात समझ में आई है? चलिए, तो ये तो सब आसान है, आप लोग भी कर जाएंगे ये सब। ऐसा आएगा क्वेश्चन पेपर में तो आप लोग तो मार ही जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन बहुत कम ही देते हैं। चलिएगा, अगला कर रहा है चौथा नंबर क्वेश्चन, चौथा नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, चौथा देखिएगा यहाँ पे, चौथा नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि जल में डूबी हुई सीधा सीधी छड़ मुड़ी हुई प्रतीत होती है, इसका कारण है। तो हमने जब पढ़ा था कि अपवर्तन के कुछ परिघटनाएं हैं, घटनाएं हैं, उनमें बताया था कि जो छड़ होती है वो टेढ़ी दिखाई देती है, जो जल में वस्तुएं हैं कुछ वास्तविक ऊंचाई से कम ऊंचाई पे दिखाई देते हैं, ठीक है। ये सब किसका उदाहरण है, प्रकाश के अपवर्तन की। तो ये किसका उदाहरण है, टेढ़ी दिखाई देना, अपवर्तन का, ठीक है। किसका उदाहरण है, अपवर्तन का। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा चौथे का, अपवर्तन, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। समझ में आई बात? चलिएगा अगला देखते हैं five number question. Five number question में क्या कह रहा है कि वर्ण त्रिभुज के शीर्ष पर कौन से रंग दिखते हैं। यानी जो हम लोग रंगों की बात किए थे तो हमने एक त्रिभुज टाइप से बनाया था ना ऐसे, इस पे लिखा था यहाँ पे लाल, यहाँ पे हरा, यहाँ पे नीला, ठीक है, बीच में मैजेंटा, पीला और श्यान, और बीच में सफेद, ये लिखा था ना हमने। तो कह रहा है इसके शीर्षों पे, यानी शीर्षों पे कौन से कलर होते हैं हमारे, ए, ए, प्राथमिक या मूल कलर होते हैं, मूल या प्राथमिक रंग होते हैं, प्राथमिक रंग। भुजाओं पे कह दे तो क्या हो जाएगा, द्वितीयक रंग, द्वितीयक रंग, और बीच में कर दे तो संपूरक रंग। कौन से होते हैं, संपूरक रंग। हमें बात क्या कर रहा है कि वर्ण त्रिभुज के शीर्ष पे कौन से रंग होते हैं, तो हमारे प्राथमिक रंग होते हैं, मूल रंग होते हैं। ऑप्शन क्या कर रहा है इसमें, लाल, द्वितीयक रंग, संपूरक रंग, श्वेत रंग। तो श्वेत रंग तो है नहीं, बीच में है, ठीक है, द्वितीयक रंग तो है नहीं, संपूरक रंग तो है नहीं, तो द्वितीयक रंग नहीं है, संपूरक रंग नहीं है, श्वेत रंग नहीं है, तो बचा क्या है हमारा, मूल रंग। लेकिन ऑप्शन में नहीं दिया है, लेकिन इसमें से कोई एक ऑप्शन में दिया हो तो उसको सही मारिए, नहीं तो यदि प्राथमिक रंग या मूल रंग दिया हो तो उसे मारिए। तो इसमें आपका ऑप्शन जो ए दिया है लाल दिया है, तो शीर्ष पे कौन सा कलर होता है, लाल रंग या प्राथमिक रंग। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा पांचवे का, पांचवे का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। बात समझ में आई है? चलिएगा अगला करा है कि लाल और नीले रंग को मिलाने पर प्राप्त रंग होता है, यानी लाल और नीले रंग को मिलाने पे कौन सा रंग प्राप्त होता है, मैजेंटा कलर प्राप्त होता है। लाल और नीले को मिलाएंगे तो कौन सा प्राप्त होगा, मैजेंटा। तो ऑप्शन कौन सा है, देखिए इसमें दिया है ऑप्शन नंबर डी दिया है छठवें में, छठवें का यानी जो छठवां क्वेश्चन है, छठवां क्वेश्चन उसमें लाल और पीला को मिलाएंगे, यानी लाल और प्लस सॉरी नीला करेंगे, लाल और नीला कलर, कलर को मिलाएंगे तो कैसा प्राप्त होगा, मैजेंटा प्राप्त होगा। कैसा, मैजेंटा, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। तो बात समझ में आई होगी इतना, ठीक है, नोट करिएगा। फिर और देखते हैं हम लोग अगला सातवां नंबर क्वेश्चन, तो इतना नोट कर लीजिएगा।
चलिएगा देखिएगा सातवां नंबर क्वेश्चन। सातवां में क्या करा है कि निर्वात तथा एक पारदर्शी माध्यम में प्रकाश की चाल क्रमशः तीन गुणे दस घात आठ मीटर पर सेकंड और दो दशमलव दो दशमलव चार गुणे आठ दस घात आठ मीटर पर सेकंड है, माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक होगा। यानी आपका निर्वात निर्वात में दिया है, ठीक है, निर्वात में प्रकाश की चाल दिया है कितना, तीन गुणे दस घात आठ मीटर पर सेकंड, और किसी माध्यम में, ठीक है, उस माध्यम में दिया है कितना, दो दशमलव चार गुणे दस की पावर आठ मीटर पर सेकेंड दिया है। तो कह रहे हैं उस माध्यम का क्या निकालिए, निरपेक्ष, यानी निर्वात के सापेक्ष क्या निकालिए, उस माध्यम का, उस माध्यम का अपवर्तनांक निकालना है, ठीक है। क्या होगा, तो भाई निर्वात यानी इसको ए हम एयर ले ले रहे हैं और ये माध्यम है, कोई भी माध्यम, चलिए उसको माध्यम को एम से डिनोट कर दे रहे हैं, मीडियम से, ठीक है। तो ए एन एम बराबर क्या हो जाएगा, निर्वात जिसके सापेक्ष निकालते हैं उसको ऊपर लिखते हैं, तो निर्वात में प्रकाश की चाल तो कितना है, निर्वात में प्रकाश की चाल लिख दे रहे हैं यहाँ पे, या इसी में लिख दे रहे हैं निर्वात में, यानी ए में प्रकाश की चाल और बटे में किसका निकालना है, माध्यम का ना, तो बटे में माध्यम में प्रकाश की चाल, ठीक है, तो निकल जाए। तो इसमें कितना है उसका, तीन गुणे दस घात आठ और बटे में इसमें कितना है, दो दशमलव चार गुणे दस घात आठ, ये कट जाएगा, ऊपर बचेगा आपका तीन और नीचे बचेगा दो दशमलव चार। पॉइंट को हटाने के लिए ऊपर दस से गुणा करेंगे और नीचे भी दस से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीस बटे चौबीस। इसको छह से कटा दीजिए, तीस है, ठीक है, छह से कटाएंगे तो पांच बटा चार, कितना आ जाएगा, पांच बटा चार। तो उस माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक कितना हो जाएगा, पांच बटा चार हो जाएगा, पांच बटा चार, या इसी को वन पॉइंट टू फाइव ये कर सकते हैं, ठीक है, इतना लिख सकते हैं। देखिए ऑप्शन में कितना दिया है, पांच बटा चार, तीन बटा चार, चार बटा तीन, तीन बटा दो, कितना है हमें, पांच बटा चार, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, सातवें का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिएगा अगला देखते हैं आठवां नंबर क्वेश्चन। आठ नंबर क्वेश्चन में क्या कर रहा है कि वायु में प्रकाश की चाल इतना है, यदि कांच में प्रकाश की चाल इतना होती तो वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। वायु के सापेक्ष कांच का जैसे कहा है तो जिसके सापेक्ष कहेगा उसको ऊपर है, जिसके पूछेगा उसको नीचे, सेम फार्मूला यूज करेंगे, ठीक है। तो वायु के सापेक्ष कांच का यानी ग्लास का, तो क्या हो जाएगा, वायु में प्रकाश की चाल कितनी दिया है आपको, तीन गुणे दस घात आठ, और बटे में कांच में उसका दिया है कितना, दो गुणे दस घात आठ, यही दिया है ना, दो गुणे दस घात आठ। हाँ, तो क्या होगा, ये इससे ये कट जाएगा तो कितना आ जाएगा, तीन बटा दो आ जाएगा, कितना आ जाएगा, तीन बटा दो आ जाएगा। तो आपका कितना ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, तीन बटा दो, या इसी को भाग कर देंगे तो कितना आ जाएगा? 1.5। और हमने लिखवाया भी था कांच का अपवर्तनांक 1.5 होता है और जल का अपवर्तनांक एक दशमलव तीन तीन होता है। किसका? जल का अपवर्तनांक हमने लिखवाया भी था, ठीक है। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? आठवें का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आठवें का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ये हम तो बताए भी थे, ठीक है ना। चलिएगा अब अगला देखते हैं नौवां नंबर क्वेश्चन, नाइन नंबर क्या कर रहा है इसमें कि रेगिस्तान में गर्मी में पेड़ों के प्रतिबिंब उल्टे दिखाई या उल्टे दिखते हैं, इसका कारण है, इसका कारण क्या है? पूर्णांतरिक परावर्तन। हमने पढ़ा था ना पूर्णांतरिक परावर्तन में तारों का टिमटिमाना, सॉरी तारों का टिमटिमाना तो अपवर्तन का है, ये क्या बताए थे, जो हीरे का चमकना है, ए, जो कांच है उसमें दरारें पड़ जाती है तो वो चमकता है, या जल में डूबी हुई कांच का चमकना, पानी के बुलबुले का चमकना, रेगिस्तान में मृग मृत्तिका का दिखाई देना, ये सब किसके उदाहरण है? पूर्णांतरिक परावर्तन के, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इसमें? ऑप्शन के हिसाब से देख रहे हैं, ऑप्शन इसमें तो कुछ मतलब ऑप्शन के हिसाब से मांगे, कह रहा है कि उस भाग में जल होता है, रेत के कण चमकते हैं, पेड़ों से चलने वाली प्रकाश की किरणें सीधी आंखों में नहीं पहुंचती, डी कह रहे पेड़ों से चलने वाली प्रकाश की किरणों का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन आ गया ना ऑप्शन डी में, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा नाइन्थ का। देखिएगा ये, ये जो लेसन है उतना खास नहीं है, इसमें से एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन पूछ सकता है, नहीं तो नहीं पूछेगा, ठीक है। इसके जो अगला लेसन है वो खास है, हमें उससे पूछ सकता है। ये जो लेसन है इसमें से बहुत कम रियर केस में पूछेगा, जैसे अब पूछेगा भी तो वो पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण पूछ देगा, ठीक है, या कलर से पूछ देगा, या फाइबर केबल जो हमने बताया था उससे के, उसके बारे में पूछ सकता है, ठीक है। तो इसमें उतना खास नहीं है, ठीक है ना, तो इसको तभी पढ़ लीजिएगा, इतना नोट कर लीजिएगा। फिर देखते हैं आगे हम लोग दसवां नंबर क्वेश्चन से। चलिए देखिए दसवां नंबर क्वेश्चन, इससे अगर पूछेगा ना तो यही जो निरपेक्ष अपवर्तनांक यानी जो हम लोग अपवर्तनांक और प्रकाश की चाल में संबंध पड़ा है उससे, या जो गहराई से संबंध पड़ा है उसी जो, जो फार्मूले हैं उसी से इसे क्वेश्चन कर सकता है, ठीक है, या एक दो ऑप्शनल जो आ रहा है वैसे कर सकता है, तो तो आप लोग कर ही जाएंगे। बस थोड़ा ये जो निर्वात और उसमें जो प्रकाश की चाल और निरपेक्ष अपवर्तनांक में जो संबंध है गहराई में, उससे थोड़ा न्यूमेरिकल छोटा मोटा दे सकता है, ठीक है। चलेगा दसवां हम लोग देख रहे हैं क्या कर रहा है दसवां में, कह रहा है कि जब श्वेत प्रकाश कांच के प्रिज्म से गुजरता है तो दूसरी ओर प्राप्त स्पेक्ट्रम में जिस रंग का विचलन न्यूनतम होता है वह है। तो हमने बताया था कि न्यूनतम विचलन किसका होता है, तो जिसकी तरंगदैर्ध्य ज़्यादा होगी उसका कम विचलन होगा, और तरंगदैर्ध्य सबसे ज़्यादा किसकी होती है? लाल रंग की, यानी लाल रंग का क्या होता है? कम विचलन होता है, लाल रंग का कम विचलन होता है, ठीक है। और हमने बताया भी था कि जो बैगनी कलर होता है जो सबसे नीचे होता है, ठीक है, उसका क्या होता है? ज़्यादा होता है विचलन, क्या होता है? ज़्यादा होता है। ये विचलन बता रहे हैं हम, विचलन को लिख रहे हैं, ठीक है।
और हमने एक बताया भी था डायग्राम द्वारा कि जो लाल रंग होता है उसका कम होता है विचलन, लेकिन तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होती है। और बैंगनी रंग का विचलन ज़्यादा होता है लेकिन तरंग दैर्ध्य उसकी क्या होती है, कम होती है। जिसका विचलन ज़्यादा होगा उसकी तरंग दैर्ध्य कम होगी, ठीक है ना। तो चलिएगा, ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा दसवें का? ऑप्शन नंबर बी, यानी लाल रंग का हमारा ज़्यादा विचलन, कम विचलन होता है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या करा इसमें, कह रहा कि वर्ण विक्षेपण की घटना का कारण है, वर्ण विक्षेपण की घटना का कारण है। ऑप्शन देखिए क्या कर रहा है, कह रहा है श्वेत प्रकाश किरण का प्रिज्म द्वारा पृथक होना, बी कह रहा है प्रकाश का परावर्तन, सी कह रहा है प्रिज्म पदार्थ का अपवर्तनांक भिन्न भिन्न तरंगदैर्ध्यों के लिए भिन्न भिन्न होना, डी कह रहा है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाए, श्वेत जो प्रकाश है उसका प्रिज्म का, सॉरी श्वेत प्रकाश किरण का प्रिज्म द्वारा पृथक होना, पृथक होना। तो हमने आपको एक बात उसमें बताना शायद भूल गया था कि जो प्रिज्म होता है, ठीक है, जब उसमें श्वेत प्रकाश गुजरता है तो वो क्या करता है, उसको भाई स्पेक्ट्रम कर देता है, यानी उसको फैला देता है, यानी कई रंगों में विभक्त कर देता है। तो किस आधार पे करता है, क्योंकि जो प्रिज्म होता है, ठीक है, वह प्रकाश के तरंगदैर्ध्यों पे निर्भर करता है, जिसकी अलग माने भिन्न भिन्न तरंगदैर्ध्य होगी। प्रकाश के रंगों में जो सात रंग निकलते हैं सबका तो तरंगदैर्ध्य एक समान होता नहीं है, क्योंकि देख ही रहे हैं यहाँ पे जो बैगनी होता है उसका तरंगदैर्ध्य कम होता है, लाल का अधिक होता है। तो उनकी तरंगदैर्ध्यों के अनुसार क्या करता है, उनको विभक्त कर देता है। क्या कर देता है, विभक्त कर देता है। तो जो वर्ण विक्षेपण होता है वो प्रकाश की तरंगदैर्ध्यों पर निर्भर करता है, यानी जो हमारा वर्ण विक्षेपण है, ठीक है, वर्ण विक्षेपण जो है वो किस पे निर्भर करता है, प्रकाश की तरंगदैर्ध्य पे। किस पे निर्भर करता है, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य पे, ठीक है, तरंग दैर्ध्य पे। जिसका ज्यादा तरंग दैर्ध्य होता है उसका कम, मतलब उसको कम विचलित करता है, जिसका कम तरंग दैर्ध्य होता है उसको ज्यादा विचलित कर देता है। तो क्या करता है, जो वर्ण विक्षेपण होता है वो तरंग दैर्ध्य पे निर्भर करता है। तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा प्रिज्म होता है वह भिन्न भिन्न तरंग दैर्ध्यों के लिए, ठीक है, भिन्न भिन्न तरंग दैर्ध्यों वाली जो रंगें होती हैं प्रकाश की, उनके लिए भिन्न भिन्न होता है, ठीक है। तो इसलिए वो क्या करता है, उनका विक्षेपण कर देते हैं। यानी जो हमारा ऑप्शन नंबर सी है कि प्रिज्म पदार्थ के अपवर्तनांक, जो प्रिज्म का जो पदार्थ होता है, यानी जिस पदार्थ का बना होता है जो उसका अपवर्तनांक होता है, कह रहा है भिन्न भिन्न तरंग तरंग दैर्ध्यों के लिए भिन्न भिन्न होता है। क्या होता है, भिन्न भिन्न तरंग दैर्ध्यों के लिए भिन्न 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 होता है। वही बात, यानी जो पदार्थ होता है, जो पदार्थ का अपवर्तनांक प्रिज्म का, वो तरंग दैर्ध्यों पर निर्भर करता है। ज्यादा तरंग दैर्ध्य वाली को कम विचलित करेगा, कम तरंग दैर्ध्य वाली को ज्यादा विचलित कर देता है। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा, ना कि आप लोग ऑप्शन को ए को मत मार दीजिएगा, ठीक है। ज्यादा लोग ए को मार देंगे कि श्वेत प्रकाश का किरण का प्रिज्म द्वारा पृथक होना, यानी प्रिज्म से होकर जाएगी तो हो जाता है, ऐसा नहीं है। जो उसका अपवर्तनांक है वो तरंगदैर्ध्य पर निर्भर करता है, जबकि हमारे जो जितने कलर होते हैं उनके तरंगदैर्घ्य अलग-अलग होता है। इस कारण वो क्या करता है, ज़्यादा तरंगदैर्घ्य वाली को कम ऊपर ही रहने देता है, और जो कम तरंगदैर्घ्य वाली होती है उनको नीचे कर देता है, यानी ज़्यादा विचलित कर देता है। ठीक है, ये हमने बात बताना भी आपको भूल गए थे, वो तो क्वेश्चन आया तो फिर से बता दिया, ठीक है ना। चलिएगा, तो ग्यारह का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं बारह नंबर क्वेश्चन। बारह नंबर क्वेश्चन में क्या कर रहा है कि जब श्वेत प्रकाश वायु से कांच में प्रवेश करती है, कहां से? वायु से कांच में प्रवेश करती है, यानी विरल से सघन में प्रवेश करती है, तो कह रहा है कि प्रकाश के सभी अवयव रंग समान चाल से चलते हैं। ठीक है, दूसरा कह रहा है लाल प्रकाश सबसे अधिक चाल से चलता है। सी कह रहा है बैगनी प्रकाश सबसे अधिक चाल से चलता है, और डी कह रहा है प्रकाश के रंग व चाल में कोई संबंध नहीं है। कह रहा है प्रकाश के रंग व चाल में कोई संबंध नहीं है। तो थोड़ा विचार करिए सारे ऑप्शन पे। पहली बात तो जो कह रहा है कि लाल रंग का, सॉरी बैगनी रंग का जो चाल है सबसे ज्यादा होगा, तो ये तो भाई गलत बात है। ठीक है, चाल तो इफेक्ट पड़ता है, और वो भी विरल से सघन में जा रही है तो जाहिर सी बात है चाल कम हो जाएगी। क्या हो जाएगी? चाल कम हो जाएगी। ठीक है, तो ये तो दो ऑप्शन क्या हो जाएंगे, यानी जो बैगनी कलर का जो प्रकाश क्या कर रहा है कि जो बैगनी प्रकाश सबसे अधिक चाल से चलता है, तो ये तो हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। ठीक है, और प्रकाश का रंग व चाल में कोई संबंध नहीं है, तो ये भी बात क्या है, गलत हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ए की बात करें तो करें प्रकाश के सभी अवयव रंग समान चाल से चलते हैं, तो भाई ये तो बात पूरी तरह से गलत है, क्योंकि जब विरल से सघन में आए तो जरूर उसकी चाल में कमी आएगी। ठीक है, हमने बताया भी जाके जब सरल विरल से सघन या सघन से विरल में आएगी तो चाल या तरंगदैर्ध्य पे इफेक्ट पड़ता है। ठीक है, आवृत्ति पे नहीं पड़ता है। ठीक है, तो जाहिर सी बात है ऑप्शन ए गलत हो जाएगा, ऑप्शन सी, ऑप्शन डी, तो चार ऑप्शन में से तीन गलत हो गया, तो जाहिर सी बात है एक हमारा सही हो जाएगा। तो जो ऑप्शन बी है लाल रंग सबसे अधिक चाल से चलता है, तो ये बात सही है, क्योंकि उसकी तरंगदैर्ध्य क्या होती है, ज्यादा होती है। लाल रंग की तरंगदैर्ध्य क्या होती है, ज्यादा होती है, तो हमारा ऑप्शन जो है बी का ऑप्शन नंबर वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बात समझ में आई है? चलिएगा अगला देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन। तेरह नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है आपसे, कह रहा है ये कि निम्नलिखित में से प्रकाश में किस रंग की तरंगदैर्ध्य अधिक लंबी होती है। यहीं पे बात कर दिया किस रंग की तरंगदैर्ध्य अभी अधिक लंबी होती है। अभी हमने ग्यारह बारह नंबर क्वेश्चन में ही बताया कि लाल रंग की तरंगदैर्ध्य सबसे ज्यादा होती है, इसलिए वो हमारे सूर्य की जो सूर्योदय सूर्यास्त के समय में भी बताया था कि लाल रंग की तरंगदैर्ध्य ज्यादा होती है तो हमारी आंखों तक आती है। ठीक है, उसको आप सघन से विरल, विरल से सघन में डालेंगे तो जो सबसे ज्यादा तेज चलेगा तो लाल रंग ही चलेगा, क्योंकि उसकी तरंगदैर्ध्य लंबी होती है, अधिक होती है। तो तेरह का ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, लाल रंग। और लाल रंग किसमें दिया है, ऑप्शन डी में दिया है। तो तेरह का ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं कौन सा, चौदह नंबर क्वेश्चन।
चौदह नंबर में क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या कह रहा है, चौदह कह रहा है कि निम्न में से किस माध्यम में प्रकाश तेजी से गमन करता है? निम्न में से किस माध्यम में प्रकाश तेजी से गमन करता है? कह रहा है ए किरोसिन में, बी कह रहा है जल, सी कह रहा है बेंजीन और डी कह रहा है किसमें, क्वार्टज में। ठीक है, यानी किरोसिन, जल, बेंजीन, क्वार्टज में। तो अब इसका हम अपेक्षित घनत्व जाने कि कितना किसका होता है, किसका कम होता है। जिसका कम होगा उसमें क्या होगी, सबसे तेज गमन करेगी कौन, ये हमारी प्रकाश की चाल। ठीक है ना। तो जो चौदह है उसमें जो किरोसिन है इसका घनत्व तो क्या होता है, थोड़ा ज्यादा होता है। जल होता है तो इसका तो एक हजार जानते हैं, बेंजीन का तो इसे एक हजार से अधिक ही होता है, क्वार्टर्स का भी अधिक ही। यानी केरोसिन, बेंजीन और क्वार्टर्स इन सब का क्या होता है, जल से अपेक्षित घनत्व, यानी जल से क्या होता है, इनका घनत्व ज्यादा होता है। तो जाहिर सी बात है जो जल है हमारा वो कम अपेक्षित घनत्व वाला है, जो जल है हमारा कम अपेक्षित घनत्व वाला है, कम अपेक्षित घनत्व वाला है, तो जाहिर सी बात है ये क्या हो जाएगा हमारा, विरल माध्यम हो जाएगा। और विरल माध्यम में प्रकाश ही तेजी से गमन करेगा, यानी इसमें से जल का कम अपेक्षित घनत्व होगा, इसलिए चौदह का ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, जिसका अपेक्षित घनत्व कम होगा या जिसका घनत्व कम होगा अपेक्षित घनत्व, वो उसमें क्या होगी, प्रकाश तेजी से गमन करेगी। तो जो हमारा जल है इसका अपेक्षित घनत्व इन तीनों से कम होता है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन, जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा और बाकी को अगले वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो कह रहा है इसमें कि वह प्रिज्म जो आपतित समांतर किरण पुंज से, सॉरी पुंज के संपूर्ण प्रकाश को समकोण से विचलित कर देता है वह कहलाता है। यानी कह रहा है कि वह प्रिज्म, वह प्रिज्म, कोई प्रिज्म होगा, ठीक है, अब उस प्रिज्म का ये कोण निर्भर करता है, इस कोण को ही चेंज करेंगे तो प्रिज्म का प्रकार बन जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए कह रहा है कि वह प्रिज्म जो आपतित समांतर किरण पुंज को, यानी इस पे आपतित होगी जो समांतर किरण पुंज, यानी जितनी भी ये, यानी जितने किरणें गिरेंगी वो समांतर हो, ठीक है, क्या हो, समांतर हो, समांतर किरण पुंज आई को संपूर्ण, यानी पुंज के संपूर्ण प्रकाश को समकोण से विचलित कर देती है कहलाता है। ये जो समांतर किरणें आ रही हैं तो इनको किस पे कर दे, ये जो हम लंब खींचेंगे इस पे, तो इस पे क्या करे, इसको समकोण पे, यानी ऐसे किया करे, इसको ऐसे परिवर्तन कर दे, ठीक है, समकोण पे क्या कर दे इसको, यानी इसके बीच जो बने थीटा वो नब्बे अंश का बने, किसमें नब्बे अंश का बने, वो क्या कर दे, समकोण प्रकाश को समकोण पर विचलित कर दे, विचलित कर दे, मोड़ दे, तो प्रिज्म क्या कहलाएगा। ए कह रहा है अपवर्त प्रिज्म, सॉरी पूर्ण अपवर्त प्रिज्म, बी कह रहा है पूर्ण विचलन प्रिज्म, सी कह रहा है पूर्ण परावर्तक प्रिज्म और डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो आपका कौन सा करेक्ट हो जाएगा, पूर्ण परावर्तक प्रिज्म, यानी जो प्रिज्म समांतर किरण पुंज को 90 अंश पर क्या कर देता है? विचलित कर देता है। कि, कितने पे? 90 अंश पे विचलित कर देता है, तो उसको बोलते हैं संपूर्ण या पूर्ण परावर्तक प्रिज्म। पूर्ण परावर्तक प्रिज्म क्या बोलते हैं? पूर्ण परावर्तक प्रिज्म। ठीक है, तो पूर्ण परावर्तक प्रिज्म ऑप्शन कौन सा है आपका? ऑप्शन नंबर सी है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगा हो आप लोगों को। बस इतना ही क्वेश्चन सॉल्व करेंगे इस वीडियो में, आगे के क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व करिएगा, ठीक है। मैं तो सॉल्व कराऊंगा ही, और मैं उम्मीद करता हूं कि ज़्यादा लोग सॉल्व कर जाएंगे। जो चैप्टर पढ़ा है पूरी तरह से, जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, जो हमने फार्मूला बताया, जितनी बातें बताई, वो जो जितने लोगों ने पढ़ा है या खुद से पढ़ा है या मुझसे पढ़ा है, वो इस वीडियो या वो लोग क्या करेंगे, इस लेसन को पूरी तरह से खत्म कर देंगे, ठीक है। इसमें कुछ है नहीं, इसके जो आगे लेसन आएगा वो थोड़ा इंपॉर्टेंट है। इसमें जो बस जितने भी अपेक्ष अपवर्तनांक पूछेगा, इसे ये जो पूछेगा वही थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो चले बस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं।